हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani group के शेयरों की टेक्निकल चार्ट के ऊपर और शॉर्ट टर्म प्राइस एक्शन के बारे में एक सपोर्ट और रजिस्टर हम देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले अदानी टोटल गैस 542 का प्राइस, यहाँ पर अभी देखें तो कल और आज 550 जो इसका रजिस्ट्रेशन है अभी वहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन ले रहा है। फाइव और नाइन डेज़ की जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर निकलने की कोशिश, लेकिन आज जो है ये सफल नहीं रहा। कल भी इसके ऊपर जाने की कोशिश की थी, आज भी अगर देखें तो पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखते हैं तो कल जैसे कि आप सबको पता है कि ये जो है छोटा सा दिन था और मुहूर्त ट्रेडिंग थी, तो यहाँ पर देखिए तो कल भी इसी प्राइस के आसपास जो इसने रजिस्ट्रेशन फेस किया था 550 के ऊपर, यहाँ पर भी उसी प्राइस के आसपास। और वॉल्यूम के अंदर देखें तो आज भी जो है कम रहा था। और ये वीकली चार्ट के ऊपर दो ट्रेंड लाइन यहाँ पर बनी हुई है, इसको आप देख सकते हैं। मतलब कि जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले इसने सपोर्ट लिया था, वहाँ से लेकर अब तक देखें तो दूसरा सपोर्ट इसने यहाँ पर लिया। ये नीचे की ट्रेंड लाइन है और ये ऊपर की ट्रेंड लाइन अगर देखें तो ये बार बार जो है यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर और उसके बाद आखिर में यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा था इस ट्रेंड लाइन को देखें, फिर इस ट्रेंड लाइन को तोड़ा, अब ऊपर आ रहा, थोड़ा सा बाउंस बैक आया नीचे की ट्रेंड लाइन से। अभी ऐसा लग रहा है कि ये इन दोनों ही ट्रेंड लाइन के बीच में जो है ये जो है फंसा हुआ है, रेंज में फंसा हुआ है ऐसा लग रहा है। ये डेली चार्ट के अंदर भी वही जो है ट्रेंड लाइन है। तो सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि ये नीचे में पाँच सौ बीस रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये का जो रेंज है, यहाँ पर इसको एक जो अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। और तो यहाँ पर लिख दे तो पहले तो उससे भी पहले अगर छोटा सा सपोर्ट देखें तो पाँच सौ पैंतीस के ऊपर जो है दिख रहा है, उसके बाद देखें तो पाँच सौ बीस का जोन और उसके बाद देखें तो पाँच सौ रुपये का जोन। रजिस्टेंस की बात करें तो अभी तो मतलब कि 550 से भी ये नीचे है, तो पहला रजिस्टेंस 550 है, उसके बाद देखें तो पाँच सौ पैंसठ का जोन और उसके बाद 580 का जोन। तो अभी यही जो है रेंज में ये बना हुआ है। तो इन सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है नज़र रख सकते हैं। अदानी ग्रीन एनर्जी की बात करें, आज भी इसके अंदर जो है थोड़ी सी हल्की सी एक गिरावट देखने को मिली। अभी भी फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर काम कर रहा है। यहाँ पर अभी देखें तो जब से इसके ऊपर निकला है फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज को, तो उसको संभलने की कोशिश कर रहा है। आज भी अगर देखेंगे तो बिल्कुल नाइन डेज़ की जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास जो है इसने लो बनाया, वहाँ पर सपोर्ट लिया। जब तक इसके ऊपर बरकरार है, इसके अंदर स्ट्रेंथ बनी हुई है ऐसा लग रहा है। वीकली चार्ट मतलब कि ये वीकली चार्ट के ऊपर जो है ये हायर लो की सिचुएशन जो है बनी हुई थी, उसके बाद इसको तोड़ा इस जो ये ट्रेंड लाइन है, उसके बाद अब इसके ऊपर जाने में जो है इसको थोड़ी सी यहाँ पर रजिस्टेंस फेस कर रहा है। और अगर पिछले दो हफ्ते की बात करें तो बिल्कुल जो है ये जो ग्रीन कलर की कैंडल है वहीं पर जो है ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। अभी इसका अगर रजिस्टेंस एरिया देखें तो वो भी हम देखेंगे, पहले सपोर्ट देख लेते हैं। नौ सौ चालीस का प्राइस है, आज भी नौ सौ तीस रुपये के आसपास का सपोर्ट लिया, पिछली बार भी उसी लेवल के आसपास का ये सपोर्ट ले रहा था। पहला सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा है नौ सौ बीस, उसके बाद देखें तो नौ सौ का जोन। रजिस्टेंस की बात करें तो ये जो सबसे पहली ट्रेंड लाइन की जो ऊपरी सिरा है मतलब कि नौ सौ साठ रुपये के आसपास जो है ये पहला रजिस्टेंस दिख रहा है। उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी का प्राइस और उसके बाद देखें तो एक हज़ार से लेकर एक हज़ार और बीस का जो जोन है ये एक जो है उसके बाद का रजिस्टेंस यहाँ एरिया दिख रहा है फॉर the short term की अगर बात करें तो। इन सपोर्ट और रजिस्टेंस को आप देख सकते हैं।
अदानी एनर्जी सॉल्यूशन की बात करें तो 760 का प्राइस, इसके अंदर भी एक परसेंट के आसपास की गिरावट। फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के थोड़ा सा नीचे काम, मतलब कि नीचे बंद रहा, हालांकि ज़्यादा नहीं। इसके भी वीकली चार्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर भी अगर देखें तो फाइव और नाइन डेज़ का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर निकलने में जो इसको दिक्कत हो रही है, मतलब कि वहाँ पर ये अभी रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। पिछले हफ्ते इसके ऊपर निकलने की कोशिश की लेकिन ये मतलब कि जा नहीं पाया। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लंबी सी ड्रैगन फ्लाई जैसी जो है कैंडल बनी, लेकिन अभी फाइव और नाइन वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर नहीं निकल रहा है, तो मतलब अगर इसके ऊपर निकलता है तो अच्छा रह सकता है। बाकी वीकली चार्ट है, लंबा चार्ट है इसका, तो इसके भी सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। फिलहाल अगर देखें तो सात सौ अस्सी रुपये का जो जोन है यहाँ पर पहले ये सपोर्ट ले रहा था, अभी उसी लेवल के आसपास ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। पहले तो सपोर्ट की बात करें तो नीचे में सात सौ पचास का प्राइस और उसके बाद देखें तो सात सौ तीस, तो इन दोनों ही जो है यहाँ पर सपोर्ट दिख रहे हैं। और अगर रजिस्टेंस देखें तो पहला रजिस्टेंस डेफिनेटली सात सौ अस्सी है, उसके बाद देखें तो आठ सौ का जोन। फिलहाल हम इन्हीं की बात करेंगे फॉर the short term की अगर बात करें तो। और आगे देखते हैं अदानी एंटरप्राइज, तो इसके अंदर भी देखें तो आज के दिन एकदम से अगर देखें तो डोजी जैसी कैंडल बनी, जहाँ पर ओपन हुआ वहीं पर क्लोजिंग, और हालांकि थोड़ा सा जो है एक एकदम से जो है ठंडा पड़ा हुआ है ऐसा यहाँ पर लग रहा है। नीचे में बाईस सौ रुपये के आसपास का लो बनाया, ऊपर में हालांकि ऊपर चढ़ने की कोशिश की। इसके अंदर भी अगर देखेंगे तो ये फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर निकलने की बार बार कोशिश कर रहा है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे जब से इसके नीचे आया है, लेकिन वहाँ पर यह टिक नहीं पा रहा है। अगर इसके ऊपर निकलता है तो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। वीकली चार्ट के ऊपर हम देखें तो यहाँ पर भी अभी जो इसका सपोर्ट एरिया है, मेजर सपोर्ट जोन, यहाँ पर भी इसने सपोर्ट लिया था और यहाँ पर भी ये थोड़ा सा अब जो है नज़दीक आ गया है। तो सपोर्ट और रजिस्टेंस को तो अभी जो है इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस को देख लेते हैं। बाईस सौ पंद्रह तेरह रुपये का प्राइस है। पहला सपोर्ट जोन जो इसका अभी भी जो है इक्कीस सौ अस्सी रुपये का जोन, और उसके बाद देखें तो इक्कीस सौ साठ का जो जोन है अभी भी ये जो है एक रजिस्टेंस, सॉरी रजिस्टेंस नहीं सपोर्ट दिख रहा है। तो इन दोनों के दोनों जो है सपोर्ट है। और आगे की बात हम बाद में करेंगे। पहले तो इक्कीस सौ साठ का जो है अभी भी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर मतलब कि सपोर्ट दिख रहा है। और शॉर्ट टर्म की बात करें, उसके नीचे की अगर बात करें तो एक सपोर्ट और है जो कि इक्कीस सौ बीस रुपये के आसपास का जोन है। तो इन सपोर्ट को आप जो है देख सकते हैं। रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस यहाँ पर दिख रहा है बाईस सौ साठ का प्राइस, उसके बाद देखें तो तेईस सौ रुपये के आसपास का जोन। तो इन दोनों ही सपोर्ट और रजिस्टेंस को आप इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। बात करें अदानी पावर की, इसके अंदर जो है आज सवा दो परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। पिछली बार भी हमने इसके ऊपर बात की थी कि ये अपने रजिस्टेंस एरिया के आसपास पहुंच गया है और यहाँ पर पिछली बार भी यहाँ पर इसने रजिस्टेंस लिया था। इसकी फिलहाल हम आगे बात करेंगे। अभी आज के दिन अगर देखें फाइव और नाइन डेज़ का जो मूविंग एवरेज है वहीं पर जो है अभी भी ये सपोर्ट लेने की कोशिश की है। आज जब से इसके अंदर तेज़ी आई, आप खुद देख सकते हैं कि ये लगातार फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर काम कर रहा है। आज पहला दिन था कि इसने नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज को टच किया। अब यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर जैसे कि हम देखें कि ये चार सौ दस रुपये के आसपास जो है ये एक रजिस्टेंस फेस कर रहा है।
मेजर इसका जो सपोर्ट एरिया है वो तीन सौ अस्सी रुपये के आसपास है। अब दो तीन रुपये ऊपर नीचे, दो चार रुपये ऊपर नीचे भी रख सकते हैं। और आगे हम देखें तो इसका डेली चार्ट के ऊपर अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देखें तो तीन सौ नब्बे का प्राइस है। तो जैसे कि हमने बात की थी, एक तो तीन सौ अस्सी का जो प्राइस है ये एक अच्छा सपोर्ट एरिया है। पिछली बार भी यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था, उसके बाद बाउंस बैक आया था। इसके नीचे की अगर बात करें तो तीन सौ पैंसठ का जो दूसरा इसका सपोर्ट है, तो इन दो सपोर्ट के ऊपर जो है आप नज़र रख सकते हैं फॉर द शॉर्ट टर्म. अगर रजिस्टेंस की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर अभी चार सौ से चार सौ दस का जो जोन है यही एक रजिस्टेंस एरिया बना, बना हुआ है। अगर इसके ऊपर निकलता है तब जो है ये चार सौ तीस तक जा सकता है। तो इस दोनों ही सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नज़र रख सकते हैं। अदानी विलमार की बात करें दो सौ पचानवे का प्राइस, इसके अंदर भी देखें तो और अभी जो है फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे काम कर रहा है। दो सौ अस्सी का यहाँ पर जो है सपोर्ट एरिया दिख रहा है। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है तीन सौ पाँच से लेकर तीन सौ दस रुपये का जो जोन है ये जो है एक रजिस्टेंस एरिया यहाँ पर दिख रहा है इसका। जैसे कि वीकली चार्ट के ऊपर भी अगर हम देखेंगे तो लगातार इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट है और यहाँ पर सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है हमने ऑलरेडी देखे हैं। और इसके पहले जो है तीन सौ पाँच से तीन सौ दस के आसपास जो इसने एक सपोर्ट लिया था, तो अब वही एरिया अगर एक बाउंस बैक आता है तो वहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर सकता है और नीचे में दो सौ अस्सी, दो सौ पिचासी के आसपास सपोर्ट ले सकता है। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करे, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.